भक्ति, भजन और प्रवचन के अद्बुद संगम में डूबने के लिए सब्सक्राइब करें आस्था टिवी के यूट्यूब चैनल को और ताजा अपडेट के लिए बेल आइगॉन पर क्लिक करना न भूलें और गनेश जी हमारी परंपरा में पर्थम पूज्य हैं सभी देवतावों की पूजा करते हैं और शंकर पारवति की पूजा कर इससे पहले हम गनेश जी की पूजा करते हैं और हमारे सब के घर में बगवान गनेश जी रहते हैं किसी का घर ऐसा नहीं होता जिनके घर में गने पूजा है एक शीव शीव का अर्थ क्या है सब का कल्यान शत्रुव का भी कल्यान और एक पूजा है शक्ति अपने शक्ति के बल पर सब की रक्षा करो यह है शक्ति पूजा और तिसरी गणेश गुणों का आदर करो गुणों की पूजा करो और यह है विश्णों जिस्ते प्रापक्त वाते और ये कह सूर्य नारान गिनान और विद्या काप में प्रकाश होना चाहिए यह है अमरी पंचायत पूजा बगवान शंकर पारवती गणिश बगवान विश्णो जी वर सूर्य नारायन गणिश होना चाहिए गुण की पूजा है अमारी परमपरा लेकिन बहुत सारी विचारधरा ऐसी है अपने घर में से गणिश को दूर कर दिया है कभी गणिश को दूर नहीं करना चाहिए हमारी परमपरा है और एक बात कहूं रोज दो काम करों और अस्तोत्र कंठस्त मुखपाट नहों सके एक रोज द्वादश जोतिलिंग को याद करें असका और दूसरा द्वादश गणेश प्रणम्यम शिर्षादेव गवरी पुत्र विनायक पंदलेकर पूरा स्तोत्र है दोनों स्तोत्र है बस सुबह में भी और शाम को भी और ज्यादा नहों सके बहुत हो सके तो बहुत अच्छी बात है लेकिन बहुत साधना अच्छान उपास्तना वरत वरतादी कैसे हम कर यूगे बहुत संसार की ज्वाबदारी हैं सब कुछ हम नहीं कर सकते हैं लेकिन गणेश और एक शंकर जी द्वादश अस्तोत्र और द्वादश जोतिलिंग अस्तोत्र दोनों जरूर और घर में गणेश जरूर रखे यार म मैं संब्रदाई काता नाम नहीं देता लेकिन यह अच्छा नहीं लगता आपके भक्तों के घर में से गणेश जी को भी दूर करा देते आप एक अबही नहीं ऐसा नहीं गणेश रखना ही चाहिए और कहीं कहीं लोगों को मैंने देखा हैं द्वार में गनेश जी को नहीं रखते हैं लाफिंग बुद्धा को रखते हैं लाफिंग बुद्धांसता हुआ बुद्धा बड़ी फांद वाला बुद्धा यहां तो मैंने कम देखा लेकिन अमेरिका में मैंने बहुत देखा और कहीं कहीं इंगलेंट की धर्ती पर मैंने बहुत देखा आंगन में लाफिंग बुद्धा अमरी परमप्रा किया है द्व कुंढ़ भरह हुए ध्यकनेस्ट चैने ही माच़ी तो द्वार पर लाफिंग भुधा लेकर पर में गया तो मैंने देखा इतना बड़ा लाफिंग भूद्धा बड़ी भान दवनाम भ्याठा अस्ता भुधा तो मैंने का यह लाफिंग बुद्धा क्यों आपने रखा तो कि आंगन में लाफिंग बुद्धा रखे ने तो किसी के नजर नहीं पड़ती किसी के दृष्टी नपड़े लाफिंग बुद्धा पर स्थीर रह जाती है तो अच्छी बात है दूसरी बार तो दूसरी बार यह कही उसने इसका जो बड़ा पेट है उस पर आत गुमाने से बहुत पैसा मिलता है तो मैंने तो यह गंटे तक गुमाया यह सभी सभी मान्यता रहते है ऐसा कुछ भी नहीं होता आज का पुरशारत कल का हमारा भग्य रहता है